नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB tech में। आज है 26 दिसंबर 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहली अपडेट यहाँ पर देखिए, LT GRADE अहर्ता मामले को लेकर के है। आप लोग जानते हैं LT GRADE की भर्तियाँ 2018 में आई थी और तब से ही LT GRADE में हिंदी विषय में अहर्ता का मामला फंसा हुआ है। ठीक है, जो लोग नए हैं वो लोग जान लें कि क्या यहाँ पर पूरा मामला है। मामला दोस्तों ये है कि 2018 में जब LT GRADE भर्ती का विज्ञापन आया था, उस समय आयोग ने जो अहर्ता मांगी थी वो ये थी कि इंटर में संस्कृत होना चाहिए, बीए में हिंदी होना चाहिए और बीएड की डिग्री होना चाहिए। ये अहर्ता बोर्ड द्वारा निर्धारित की गई थी। ठीक है, जबकि टीजीटी हिंदी के लिए जो है वो बीए में संस्कृत और हिंदी दोनों अनिवार्य होता है, लेकिन LT GRADE के लिए इंटर में संस्कृत उन्होंने मांगा था। और आवेदन की डेट थी, जो लास्ट डेट थी वो 16 अप्रैल 2018 थी। कई सारे ऐसे अभ्यर्थी थे जो एकल विषय से यूपी बोर्ड का फॉर्म भरे थे संस्कृत के लिए, ठीक है, और उन्होंने भी यहाँ पर आवेदन कर दिया था, जबकि सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया 16 अप्रैल 2018 तक कंप्लीट हो जानी चाहिए थी, लेकिन उनका जो रिजल्ट आया वो 29 अप्रैल 2018 को रिजल्ट आया। तो इस वजह से उन्होंने जो है एक कट ऑफ डेट के बाद ही रिजल्ट उनका डिक्लेयर हुआ, इस वजह से यह अभ्यर्थी जो है पात्र नहीं माने गए। ठीक है, इसके बाद हाईकोर्ट के आदेश पर फिर से 2018 में 4 जून से लेकर के 14 जून तक विंडो खोली गई आवेदन करने के लिए। तो यहाँ पर एकल विषय संस्कृत से जो अभ्यर्थी उत्तीर्ण किए थे उन्होंने फॉर्म भरा, और कई ऐसे भी अभ्यर्थी जो इंटर में जिनके पास संस्कृत विषय नहीं था लेकिन बीए में संस्कृत एवं हिंदी थे, उन्होंने भी फॉर्म भर दिया। अब यहाँ पर मामला फंस गया। अब जब रिजल्ट आया तो 474 ऐसे चयनित उत्तीर्ण हो गए, जिसमें से 130 तो ऐसे थे जिन्होंने एकल विषय में संस्कृत की परीक्षा दी थी, ठीक है, और बाकी ऐसे अभ्यर्थी थे जिनके पास इंटर में संस्कृत था ही नहीं, बीए में संस्कृत था। ठीक है, अब ये 130 जो अभ्यर्थी हैं ये कट ऑफ डेट के बाद योग्यता अर्जित किए थे, तो इस वजह से अब बोर्ड ये निर्धारित नहीं कर पा रहा है कि जो कट ऑफ डेट पहले 16 अप्रैल 2018 थी उसको माना जाए या जो लास्ट थी 14 जून 2018 उसको माना जाए। तो इस वजह से इनका एक सौ एक सौ तीस का मामला फंसा हुआ है। वहीं पर जो बाकी थे 474 में से 130 को निकालो जितने बचे, उनके पास जो है बीए में संस्कृत था लेकिन इंटर में संस्कृत था ही नहीं। तो अब यहाँ पर आयोग को समझ में नहीं आ रहा है कि क्या किया जाए।
आयोग ये डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि क्या किया जाए इनके साथ। ये चयनित तो हैं लेकिन इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं है, तो इनके साथ क्या हो, यही स्थिति स्पष्ट अभी तक नहीं हो पा रही है। प्रतियोगी मोर्चा के विक्की खान जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा है कि आयोग अपनी स्थिति स्पष्ट करे, जो कुछ भी आयोग का करना है उस हिसाब से आयोग करे, लेकिन इनका मामला निस्तारित करे। युवा लगातार जो है भटक रहे हैं। तो कुल मिलाकर के ये अहर्ता विषय का मामला था। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी और इसीलिए चार सौ चौहत्तर अभ्यर्थी ढाई साल से फंसे हुए हैं, इनका कुछ भी नहीं हो पा रहा है। ठीक है, बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अब बात करेंगे प्राइमरी शिक्षक भर्ती के बारे में। आप लोग जानते हैं सत्रह हज़ार पदों पर प्राइमरी शिक्षक भर्ती का ऐलान किया गया, लेकिन जो भी अभ्यर्थी हैं, चाहे वो बीएड वाले हों चाहे डीएड वाले हों, इन सत्रह हज़ार भर्ती से संतुष्ट नहीं है। अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि यहाँ पर पद और बढ़ाए जाएँ। यहाँ पर देखिए उसी के बारे में उल्लेख किया गया, लिखा है प्रदेश सरकार की ओर से बेसिक शिक्षा विभाग में शिक्षकों के सत्रह हज़ार नए पदों पर भर्ती करने की घोषणा की गई है। अभ्यर्थियों पदों की संख्या बढ़ाए जाने की मांग की है। पंकज मिश्र का कहना है कि डीएलएड के करीब पाँच लाख प्रशिक्षित हैं, बीएड शिक्षा मित्रों आदि को शामिल कर लिया जाए तो आंकड़ा करीब पंद्रह लाख के ऊपर पहुंच जाएगा। सरकार ने उनहत्तर हज़ार प्रकरण के दौरान सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दिया था कि इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं। पिछले तीन वर्षों में करीब हर वर्ष दस हज़ार शिक्षक सेवानिवृत्त हुए या रिटायर हुए हैं। ऐसे में करीब जो रिक्त पदों की संख्या नब्बे हज़ार के आसपास है। युवा मंच द्वारा लगातार रोजगार आंदोलन चल रहा है एक सौ सोलह दिनों से, और यह मांग की जा रही है कि जो भी रिक्त पद है प्राथमिक शिक्षक भर्ती के, उनका विज्ञापन जारी किया जाए। लेकिन नब्बे हज़ार सत्तानवे हज़ार की बात छोड़ो, मात्र सत्रह हज़ार पदों पर भर्ती के लॉलीपॉप दे दिया गया। अब अभ्यर्थी इसमें लगातार मांग करें इन पदों को बढ़ाया जाए। वहीं पर कल एक घटना और हुई, यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं, उसके बारे में दिया गया कि शिक्षक अभ्यर्थी ने रोका सीएम का काफिला, पुलिस ने लाठी लाठियां भांजी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शनिवार को जैसे ही इकौना स्टेडियम में स्मार्टफोन व टैबलेट वितरण कर, करके निकले, उनहत्तर हज़ार भर्ती के अभ्यर्थियों ने अचानक वहां पहुंच करके उनके काफिले को रोक लिया। उनके हाथों में सभी एक लाख सैंतीस हज़ार रिक्त पदों को भरने की मांग व राम राज्य में न्याय दो जैसे नारे लिखे पोस्टर थे। अभ्यर्थी पोस्टर लहराते नारा नारेबाजी करने लग गए, वे सड़क पर बैठ गए। पुलिसकर्मियों ने प्रदर्शनकारी अभ्यर्थियों के हाथ से पोस्टर छीनने के बाद उन्हें हटाने के लिए बल का प्रयोग किया, लाठियां भांजी और इसके बाद उनको बसों में लाद करके जो है इको गार्डन छोड़ दिया गया। तो इस तरीके से कल अभ्यर्थियों के साथ सलूक किया गया। कुछ तस्वीरें यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर अपडेटेड TGT PGT भर्ती 2021 मामले को लेकर के आप लोग जानते हैं, इस भर्ती में शिक्षा सुप्रीम कोर्ट के अनुसार जो है तदर्थ शिक्षक शामिल थे। तो सुप्रीम कोर्ट ने सत्यापित मान जारी कराया, परिणाम 18 चयनित हैं। तो TGT PGT 2021 की बात करें तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने सत्यापित होते हुए ये पूरा जो है केस फाइनल करते हुए यहाँ पर जो है पूरा चयन बोर्ड से मांगा था कितने लोग सेलेक्ट होते, तो चयन बोर्ड ने बताया कि टीजीटी में पंद्रह तदर्थ शिक्षक चयनित हैं और पीजीटी में तीन तदर्थ शिक्षक चयनित हैं। तो इस वजह से यहाँ पर जो है कुल मिलाकर के पूरी भर्ती में देखा जाए तो अठारह तदर्थ शिक्षक ही चयनित हो पाए हैं। और चयन बोर्ड ने इसकी जो नोटिस है, जो इसका रिजल्ट है, वो जारी कर दिया है तदर्थ शिक्षकों का, आयोग की साइट पर अवेलेबल है, इसको आप लोग देख सकते हैं। और बाकी के तदर्थ शिक्षक जो है अभी का भी वही हैं। अब सुप्रीम कोर्ट के अनुसार ये तो बाहर होने चाहिए थे, लेकिन सरकार इनके प्रति मेहरबान है और इनको जो है नियमित करने की तैयारी कर रही है। नियमित करने का मतलब है सीधे सीधे उन पदों को ख़त्म कर देना जो नॉर्मल फ्रेशर छात्रों को मिलते। अगली अपडेट है यहाँ पर रेलवे स्कूलों को लेकर के। रेलवे स्कूलों को बंद करने की आपने न्यूज़ काफ़ी पहले सुनी होगी और उसी के बारे में यहाँ पर अपडेट किया गया कि रेलवे को स्कूलों को बंद करने की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। रेलवे बोर्ड के दिशा निर्देशों पर पूर्वोत्तर रेलवे प्रशासन ने गोरखपुर के तीनों स्कूलों को बंद करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। कार्मिक विभाग ने पत्र जारी कर बौलिया कॉलोनी स्थित रेलवे बालक और बालिका इंटर कॉलेज तथा कौवा बाग स्थित सीनियर सेकेंडरी स्कूल में अगले सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में किसी भी कक्षा में नए प्रवेश पर रोक लगा दी है। अब अगले निर्देश के क्रम में ही विद्यालयों में नए प्रवेश लिए जाएंगे। तो कुल मिलाकर रेलवे के जितने स्कूल हैं वो सरकार उनको बंद कर रही है। बढ़ेंगे अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अपडेट है यूपी टेट को लेकर के। आप लोग जानते हैं कि सीटेट में नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू की गई है। कई सारे अभ्यर्थियों के प्रश्न आ रहे थे क्या यूपी टेट में भी नॉर्मलाइजेशन लागू हो, जा, हो सकता है। तो यहाँ पर उसके बारे में अपडेट किया गया है कि सीटेट में जो है परीक्षा जो है कई सारे फेसेस में हो रही है, डेली का डेली परीक्षा हो रही है, तो उस वजह से यहाँ पर सीट नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था लागू की गई। लेकिन यूपी टेट में क्या है, यूपी टेट की परीक्षा एक ही दिन में संपन्न होगी और प्राइमरी की परीक्षा एक पाली में, जूनियर की परीक्षा एक पाली में होती है। तो जब कोई भी परीक्षा एक ही पाली में होती है तो वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन नहीं लागू किया जाता है। लेकिन अगर यही परीक्षा दो चार पालियों में होती तो नॉर्मलाइजेशन लागू किया जा सकता था। तो इस वजह से यहाँ पर यूपी टेट में नॉर्मलाइजेशन लागू नहीं होगा। इसकी जो एग्जाम डेट है तेईस जनवरी लगा दी गई है। आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहिए, कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। ये हो गई दोस्तों आज की सारी डिटेल्स। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।